Welcome to new lesson. So कल के लेसन में मैंने आपको कुछ रिपोर्ट्स दिखाई थी जो कि एडवर्ड्स के अंदर बनती हैं। अब कल के लेसन में जो मैंने आपको Ad account दिखाया था, क्योंकि वहाँ पे नंबर्स नहीं थे तो आप लोगों को ज़्यादा कुछ वहाँ पे देख नहीं पाया। अभी एक ये दूसरा पुराना Ad account है जो मैं टेस्ट पर्पस के लिए मैंने यूज़ किए थे। आ, हमने इससे काफ़ी पैसे खर्च किए थे, काफ़ी से मेरा मतलब कुछ forty three forty four thousand rupees खर्च किए थे। जस्ट अगेन हमें कुछ कीवर्ड्स टेस्ट करने थे, कुछ हम कन्वर्जन रेट्स देख रहे थे अपने कि कहाँ तक जाते हैं, सीटीआर वगैरह हमें टेस्ट करने थे, तो उसके लिए हमने ये Ad account यूज़ किया था। सो, अभी आ, देख सकते हो आप यहाँ पे जो भी नंबर्स हमें दिख रहे हैं, campaign टाइप दिख रहा है, इंप्रेशन दिख रहा है, एवरेज कॉस्ट दिख रहा है, देन टोटल कॉस्ट दिख रहा है, देन कन्वर्जन्स दिख रहे हैं, देन आपको कॉस्ट पर कन्वर् आप देख रहे हो यहाँ पे उस, आपको ये नंबर्स दिख रहे हैं, है ना। कॉस्ट पर कन्वर्जन कितना है, कन्वर्जन रेट कितना है, और क्लिक्स कितनी है, सीटीआर देखो आप seven eight six percent C T R है, देन इनवैलिड क्लिक्स कितने हैं, तो ये सारे नंबर्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। अब अगेन अगर आप सेगमेंट में जाओगे, अब टाइम के हिसाब से करोगे, आवर ऑफ द डे करोगे तो देखो आपको उस हिसाब से आ जाएंगे जीरो वन टू थ्री, है ना। जीरो मीन्स बारह से एक बजे तक वाला टाइम, है ना, एक इज बारह से एक वाला टाइम, सॉरी एक से दो वाला टाइम। तो ये आपको सारे आ, हर घंटे के हिसाब से इस campaign ने कैसी परफॉर्मेंस की, आप आ, ये यहाँ पे देख सकते हो, घंटे के हिसाब से रिपोर्ट देख सकते हो। देन आप चाहो तो इस रिपोर्ट को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इसका फर्दर एनालिसिस कर सकते हो एक्सेल के अंदर, है ना, तो ये भी कर सकते हो। वापस अगर आप सेगमेंट में जाओ, टाइम पे जाओ, तो ये हम कर चुके हैं। देन आप क्लिक टाइप देख सकते हो कि किस टाइप की क्लिक है, हेडलाइन पे क्लिक है या क्लिक टू कॉल पे क्लिक है, साइट लिंक पे क्लिक है, क्लिक है कहाँ पे, है ना, तो वो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिख रही है जो कि आप एनालाइज कर सकते हो। देन आप देख सकते हो कन्वर्जन, कन्वर्जन एक्शन कौन सा है, कन्वर्जन सोर्स कौन सा है। जैसे आप अगेन कन्वर्जन सोर्स पे करोगे तो बता रहे हैं ना, देखो एनालिटिक्स से कन्वर्जन आया, एनालिटिक्स से कन्वर्जन आया, ये कॉल फ्रॉम ads आया। अब एनालिटिक्स से कन्वर्जन क्यों आ रहा है, क्योंकि मैंने क्या किया था, आ, मैंने गूगल एनालिटिक्स में मैं गोल ट्रैक करता था और उसको मैंने इंपोर्ट किया था Google Ads के अंदर, ठीक है जी। तो इसलिए वो एनालिटिक्स से कन्वर्जन दिखा रहा है। तो आप सारे यहाँ पे नेटवर्क देख सकते हो। आप देख अगेन आप डिवाइस देख सकते हो, देखो आपके कंप्यूटर से इतना आया, मोबाइल फोन से इतना आया, टैबलेट से इतना आया, ठीक है। और देन अगेन आप यहाँ देख सकते हो कंप्यूटर से कितना, मोबाइल फोन से कितना, टैबलेट से कितना, तो सारा डेटा आप यहाँ से uh, देख सकते हो, आप कैंपेन्स को अपने एनालाइज कर सकते हो। बट अगेन uh, ध्यान रखना है कि नंबर्स uh, हमें वही देखने हैं जो मैंने आपको बताया था। ज्यादा आप uh, फालतू के नंबर्स देखोगे, इधर उधर के नंबर देखोगे तो अगेन आपको उनसे uh, उसके एनालिसिस से uh, कुछ पता नहीं चलेगा, ठीक है। उस एनालिसिस से आपको कुछ पता नहीं चलेगा और अगेन आप कंफ्यूज हो जाओगे कि भैया करना क्या है, क्या चल रहा है ना। सो ये आपको एक चीज ध्यान रखनी है।
सो अगर मैं सेगमेंट पे जाऊँ तो अगेन कॉलम्स का मैंने आपको समझाया ही था, आप यहाँ से जाके मॉडिफाई कर सकते हो अपने नंबर्स और रिपोर्ट को मॉडिफाई कर सकते हो और अपने हिसाब से रिपोर्ट्स देख सकते हो, अपने हिसाब से नंबर्स देख सकते हो। सारे नंबर्स हमने कल देखे थे, वो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। और प्लस यहाँ अगर Reports में जाओगे और बेसिक में किसी में भी चले जाओ तो यहाँ से आप campaign वाइज Reports देख सकते हो, राइट। प्लस अगर आप यहाँ कॉलम्स पे जाओगे तो आप रिपोर्ट को अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, ठीक है। सो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से सारा डिलीट कर सकता हूँ और ये सारा मैंने डिलीट कर दिया और अब अपने हिसाब से मैं इसका नाम दे देता हूँ सर्च ads, इसको सेव कर लेते हैं और यहाँ से आप अपने हिसाब से भेज सकते हो। जैसे campaign है तो यहाँ पे आ जाएगा campaign का नाम, है ना, और देन आ जाएगा आपके एड ग्रुप का नाम, ठीक है। देन आपके यहाँ पे कॉलम है, सो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ से फाइनल यूआरएल क्या था मेरा, ओके फाइनल मैं यहीं डाल सकता हूँ रो में, तो यहाँ से मेरे पास फाइनल यूआरएल आ जाएगा, ठीक है। और परफॉर्मेंस देन क्लिक्स यहाँ पे देख लो कितने क्लिक्स आई, राइट। और यहाँ से आप सीटीआर देख लो, सीटीआर है ना। तो जो भी आपको यहाँ से नंबर चाहिए, एवरेज सीपीसी देख लो, एवरेज सीपीएम देख लो, एवरेज सीपीसी देख लो, तो यहाँ से आप सारी चीजें यहाँ से देख सकते हो, अपने हिसाब से Reports को कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से इसको सेव भी कर सकते हो, सेव एज सर्च ads, ठीक है, सेव हो गई। अब अगर मैं यहाँ पे वापस जाऊंगा Reports के, रिपोर्टिंग के अंदर, तो यहाँ डैशबोर्ड आपका बना हुआ है पूरा, यहाँ पे मैं क्रिएट कर सकता हूँ, डैशबोर्ड किया नहीं है मैंने, बट अभी जो मैंने रिपोर्ट क्रिएट की थी वो यहाँ पे ये रही। सो अगर इसे ओपन करोगे तो यहाँ पे आप अपने नंबर्स सारे देख सकते हो, ठीक है। सो बहुत सिंपल है। अगर डैशबोर्ड में अगर वापस जाओगे तो यहाँ से नया डैशबोर्ड क्रिएट कर सकते हो। देखो यहाँ पे आ, इस डैशबोर्ड का नाम दे दो सर्च ads, इसको सेव कर लो और यहाँ से प्लस कर लो, है ना। अब जैसा भी आपको डैशबोर्ड चाहिए, अगर टेबल चाहिए तो ये रहा, ये जो मैंने बताया था ना सर्च ads, वो यूज़ कर लेते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं और इसको ऐड कर देते हैं। देखो ये पूरा आपके यहाँ पे वो डैशबोर्ड बन गया, है ना। और इसको यहाँ से सेव कर, इसमें आप और चीज़ ऐड कर सकते हो। ये तो मैंने बस एक चीज़ डाली, ऐसे ही आप सेव एज चार्ट डालना चाहता हूँ, है ना। अब रिपोर्ट यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यूज कर ली इसलिए ऑप्शन नहीं आ रहा। अगर कोई और रिपोर्ट होती तो मैं उसकी हेल्प से यहाँ पे चार्ट भी बना सकता था, है ना। और कोई चीज है, से स्कोर कार्ड है, है ना, तो सारे मैट्रिक्स का यहाँ पे स्कोर कार्ड आ जाएगा। से आपको देखना है ऑल कन्वर्जन्स, है ना, सो यहाँ पे ले लो नेक्स्ट और यहाँ पे नेक्स्ट और नेक्स्ट। देखो लास्ट सेवन डेज में जो भी कन्वर्जन्स हैं वो यहाँ पे आ गए, है ना। तो आप अपने हिसाब से ऐसे डैशबोर्ड भी बना सकते हो। अगेन डैशबोर्ड बनाने के लिए इससे बेटर है आपका Google studio, Google data studio जो होता है वो ज्यादा बेटर है आपका डैशबोर्ड बनाने के लिए, बट अगेन आप यहाँ से भी बना सकते हो, ठीक है जी। तो ऐसे आप Reports देख सकते हो, ऐसे आप Reports को कस्टमाइज कर सकते हो अपने यूज के लिए, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.